नमस्ते। आर्थिक संकट में घिरे पाकिस्तान को इस समय कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए। एक तरफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने उसकी जगह श्रीलंका को राहत पैकेज दे दिया है तो दूसरी ओर उसके करीबी सऊदी अरब और चीन भी मदद को आगे नहीं आ रहे हैं। इन सब के बीच देश के कई एक्सपर्ट मानते हैं कि अगर भारत के साथ व्यापार जारी रहता तो आज स्थिति बेहतर हो सकती थी।
पाकिस्तान का छप्पन फीसद छप्पन फीसद अगर पॉपुलेशन ग्रो करेगी तो उनके लिए एक्स्ट्रा ये electrification, gas, education, public transport कहाँ से आएगी? और सबसे बड़ी बात, let me just make a statement here, जो हम सब बातें करते हैं अनफॉर्चुनेटली वो रीइमेजिन पाकिस्तान में भी नहीं की जाती। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, अगर आप मलेशिया से कंपेयर करें, जिन कंट्रीज़ को हम कहते हैं ना उन्होंने तरक्की की है, अगर हम सिंगापुर से करें, इवन बांग्लादेश से करें, एक बेसिक बड़ा डिफरेंस है। They have lived at peace within and at peace with their neighbours. This is a starting point. Trade is, जब तक आप ट्रेड ही नहीं करेंगे, हमारे चार नेबर्स हैं, तीन के साथ दंगल हो रहे हैं और फिर भी लोग खुश नहीं है। और या मकबूल टाइप वो कहते हैं कि जी वो एटम बम किस लिए बनाया था। तो आप मुझे ये बताएं कि आप अभी भी जब सैलाब आया था तो मिफ्ता इस्माइल से पूछ लें कि उसने एक बात की थी शायद टमाटर मंगवाने के लिए वहां से, इंडिया से। इमरान खान के वक्त में चीनी मंगवाने की बात हुई थी, शॉट डाउन, क्योंकि हमारे तो ऐसे ऐसे वो बैठे हैं जियाले हर काबीना में कि वो कहते हैं इंडिया के साथ। बात ये कि अगर आप ट्रेड ही नहीं करेंगे, मतलब मेरे लॉजिक से, मेरी इकोनॉमिक लॉजिक लॉजिक से, countries don't grow economically, regions grow, countries benefit out of that. And unfortunately आप ये देखें कि two countries, the fastest growing countries in the world, two are our neighbours, India and China. और हम उसका नहीं फायदा उठा सके। पिछले तीस साल में फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्रीज है, स्टिल आउटलुक ऐसे ही है। अगर उसका फायदा नहीं, जो हमारा एलीट है उनका कुछ नहीं जा रहा इंडिया के साथ अगर दंगल रहेगा, उनका कुछ नहीं जा रहा अफगानिस्तान के साथ या ईरान के साथ आपका दंगल जाएगा।
उनका तो फ़ायदा है।
पिछले तीस साल चालीस साल में हमारा जो जिहादी कल्चर यहाँ रहा है, और हम ये फखरिया तौर पर कहते हैं अस्सी हज़ार हमने कुर्बानी दी है। तो भाई अगर आप अपने फैसलों की वजह से कुर्बानी देंगे अपने बच्चों की कि आपके ये टीटीपी अलाउ है, जैश मोहम्मद, लश्कर तैयबा, फलाना, ये इंडिया स्पेसिफिक, ये कश्मीर स्पेसिफिक, ये अफगानिस्तान स्पेसिफिक, तो आप फिर then then what kind of a country are you? आपका जो इमेज है दुबई को ये बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती कोई कि जी हम बड़े पीसफुल पीसफुल लविंग पीपल हैं या यहाँ आप आएँ और इन्वेस्ट करें, किसी को नहीं बताने की ज़रूरत पड़ती। पाकिस्तान को क्यों ज़रूरत पड़ती है? बिकॉज़ वो कहते हैं यार we have lost patience with you, please start to implement. FATF की जब तलवार फाइनल आके लगी कि ये आठ ऑर्गेनाइजेशंस आप बैन करें एंड ए रियल वे में बैन करें, ये नहीं कि दूसरे नाम से बन जाए, फिर आपको होश आया। लेकिन आज भी जो आपकी जो मेंटेलिटी है जिसमें आप ये कहते हैं कि वो कौन है हमें बताने वाले कि जी हम लश्कर तैयबा पर बैन लगाएं, तो जब आप इस किस्म की चीज़ें करते हैं तो आपको समझना चाहिए कि आपको एक पीसफुल एनवायरनमेंट चाहिए होता है ग्रोथ के लिए। इशू ये था कि ये जो आपकी अपनी ये जिहादी ऑर्गेनाइजेशन है, इस पर आप एक्शन लें।
जुबैर के मुताबिक पाकिस्तान भी भारत की तरक्की से फायदा उठा सकता था, लेकिन उसकी अपनी गलतियों की वजह से ऐसा नहीं हो पाया है। जुबैर ने साल 1999 की उस लाहौर बस यात्रा का भी जिक्र किया जिससे तत्कालीन भारतीय पीएम अटल बिहारी वाजपेयी पाकिस्तान गए थे।
आई थिंक जो सबसे बड़ा था ये मोदी तो खैर वो आए थे, वो he was coming from Afghanistan, but जो, जो जिसको आप कहते हैं ना one of the main foreign policy initiatives for the good of Pakistan जो था वो 99 में जब वाजपेयी साहब को लेके आए। Remember he was a BJP leader और BJP always had been hostile, still is hostile to Pakistan, unlike Congress. Congress भी है बट बीजेपी तो बिल्कुल एक्सट्रीम, वो आरएसएस को उस वक्त तो बिल्कुल आरएसएस टाइप उसको आ, किया जाता था फर्स्ट एग्जैक्टली।
That's the argument ना कि ये लोग कर सकते हैं।
उसका प्राइम मिनिस्टर को आप एक बस यात्रा के थ्रू लाहौर लेके आए and Prime Minister Vajpayee goes to Minar Pakistan which is a symbol for Pakistan, creation of Pakistan, और वहां जाके वो लिखें जो पाकिस्तानी सुनना चाहते थे कि हम अपने दिलो जान से पाकिस्तान के वजूद को एक्सेप्ट करते हैं और हम ख्वाहिश है हमारी कि पाकिस्तान तरक्की करे और ग्रो करे।
उसके बाद आपने कारगिल कर दिया।
और लाहौर पीस अकॉर्ड हुआ और उसके बाद कारगिल किया गया और rightly so, rightly so Vajpayee and the Indians were snubbed कि भाई एक उसने पॉलिटिकल रिस्क लिया, इतना बड़ा पॉलिटिकल रिस्क लिया कि जी वो बीजेपी के prime minister, by the way उनके इलेक्शंस होने वाले थे, अभी उनके इलेक्शन जब होने वाले थे पता चला कारगिल पर चढ़ाई हो गई है, तो वो तो मुड़ के कह रहे भाई आपने तो मुझे मरवा दिया total. So he would be ready to do anything अगर बॉम्ब भी कराना पड़े पाकिस्तान पर टू रिस्टोर हिज क्रेडिबिलिटी के जी मैंने लाहौर पीस अकॉर्ड साइन हुआ था 99 फरवरी में, छह साल के बाद इस्लामाबाद पीस अकॉर्ड उसी प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी के साथ साइन किया जनरल मुशर्रफ ने। लफ्ज ब लफ्ज सेम है except for one thing, except for one thing. In 2005 document peace accord, Pakistan conceded for the first time that Pakistan will no longer allow its territory to be used for cross-border terrorism.
इसी के साथ अनुमति दोस्तों, जय जवान जय किसान जय हिंद वंदे मातरम।